अब ये लिया है मैंने पेज, उसमें मैंने ड्रॉ कर लिया, सिर्फ बनाना है बच्चों को इसमें फ्लावर। तो ये एक लिया है ईयरबड्स का बंच और इससे हम बनाएंगे रेड कलर से फ्लावर। तो बच्चों को आप ऐसे दे सकते हैं और बोल सकते हैं कि इस टाइप के उसे फ्लावर बनाने हैं। बहुत इजी होता है ये फ्लावर बनाना, क्योंकि बच्चे को सिर्फ डिप करके और रखना है और उसे बहुत इंटरेस्ट आता है कि उसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। छोटे बच्चे से आप आसानी से ये कलर करा सकते हैं और देखिए कितना ही प्यारा बन रहा है। तो और नए नए कलर्स बच्चों को दीजिए और इस टाइप से पेंटिंग ज़रूर कराइए। बच्चे बहुत बिजी रहते हैं और उन्हें बहुत मज़ा भी आता है इन सब चीज़ों को करने में और कलर का भी नॉलेज होता है। तो देखिए ये पेंटिंग हो गई तैयार, दो से तीन मिनट ही लगे हैं इसको बनाने में। चलिए मैं एक नई पेंटिंग शेयर कर रही हूँ। ये बनाया मैंने एक पेड़, अब बनाना है पेड़ की पत्तियाँ। तो मैंने ये लिया है एक जो पन्नी आती है बबल्स वाली, सबके घर में होगी, तो उसका एक कट्स कर लिया और छोटा सा एक ऐसा पाउच सा बना दिया उसे। और ये मैंने लिया येलो कलर और डिप किया। और देखिए मैं इसे मल्टी कलर से बनाऊंगी, तो मैंने अभी येलो कलर लिया है और ये डिप करके मैं उसे लगा रही हूँ थोड़ी दूर दूर पे। अब मैं इसमें लूँगी ग्रीन कलर और ये देखिए ग्रीन कलर लिया मैंने और ये थोड़ी थोड़ी दूर में हम ग्रीन कलर भी लगा दे रहे हैं ताकि देखने में बहुत सुंदर लग रही है। ये आप ऐसे करा सकते हैं बच्चों से, बहुत अच्छा लगता है। मल्टी कलर की पेंटिंग्स भी कराइए। और देखिए कितनी जल्दी ये तैयार हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा रेड कलर भी कर देते हैं। तो ये देखिए कहीं कहीं पे हम इसे रेड कलर कर दे रहे हैं। कितनी प्यारी आ रही है। रेड कलर लगाने के बाद थोड़ी ब्लैक शैडो भी आ गई है जो कभी-कभी पेड़ में देखने को मिलती है अपने को। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा बन गया है पेड़। ये हो गया रेडी। इसमें भी दो से तीन चार मिनट ही लगे हैं, लेकिन ये बहुत सुंदर लग रहा है। और जैसे आप सिंगल कलर से भी करा सकते हैं, तो दोनों आपके पास है। अगर सिंगल कलर चाहें तो आप इस टाइप की पेंटिंग कराएं, मल्टी कलर करें तो ऐसी लगेगी। तो दोनों पेंटिंग आपके सामने है। तो चलिए मैं एक नई पेंटिंग आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसका नाम है अब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग। इसमें कोई आकार प्रकार नहीं होता, बस बस अपने को सिर्फ कलर करना है। ये राउंड सर्कल में कलर करते जाना है। नए नए कलर लीजिए और कलर को करते जाइए। आप चाहें तो अलग-अलग ब्रश का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने सिंगल ब्रश से किया है तो कहीं कहीं पे सैड आपको दिख रहा होगा, बाकी आप अलग-अलग ब्रश से भी इसको कर सकते हैं। और देखिए इसमें कुछ नहीं है, बस अपने को राउंड सर्कल पे चलाना है। और बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि एक ही डायरेक्शन में हमको अपने ब्रश को राउंड करना है। बहुत आसान पेंटिंग है। आप चाहें तो और भी ज़्यादा कलर्स का यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो फुल पेपर में इसे पूरा बना सकते हैं। बड़ी पेंटिंग भी बहुत सुंदर लगती है इस टाइप की बना के कभी घर पे लगाएं।
तो ये पेंटिंग मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये मेरी बेटी ने अभी अभी बनाया है। मैं आपके साथ जो पेंटिंग बना के कलर शेयर कर रही थी और उसने अलग से ये पेंटिंग बनाया। मैंने एक बार उसे सिखाया था कि कैसे फॉक से बनाना है, तो वो खुद से ही पेंटिंग बनाई और उसे लगा कि मम्मा ये सबके साथ शेयर कर रही है, इसलिए उसने इतनी जल्दी जल्दी बनाया, सारा कुछ उसने बनाया है। और ये जो ग्रीन कलर, येलो कलर सब कुछ उसने बनाया है इसमें। तो वीडियो कैसी लगी लाइक करिएगा और चैनल पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। The creative mom ऐसी बहुत सारी पेंटिंग से रिलेटेड, एक्टिविटीज़ से रिलेटेड, इवन बच्चों के एजुकेशन से रिलेटेड भी बहुत सारी वीडियोज़ हैं इस चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। रेड बटन के साथ साथ बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस करें।